Hello guys, welcome back to my channel Janhit Jankari bloggers. दोस्तों, आप लोगों के मैसेज और कमेंट्स आ रहे थे कि आप किसी दूसरे बिजनेस की DPR यानी Detailed Project Report बनाओ, साथ ही साथ जूमिंग स्क्रीन हो जिससे DPR समझने में थोड़ी आसानी रहे। वॉइस रिडक्शन की भी प्रॉब्लम आ रही थी, तो पिछली वीडियो में हुई गलती के लिए मैं आप सभी से माफ़ी मांगना चाहता हूं। और आप आज जो मैं आपके लिए एक ऐसी बिजनेस की DPR लेकर आया हूं कि दोस्तों जिससे आपको मदद मिलेगी कि कैसे आप कम लागत में सदा चलने वाला बिजनेस की DPR खुद से बना सकते हैं। तो दोस्तों, शुरू करने से पहले आपको बताता चलूं कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल के सब्सक्राइब बटन को क्लिक कर लें। आपका एक क्लिक दोस्तों हमारी टीम का हौसला बढ़ाता है। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले जो यहाँ पर दिया गया है आप देख सकते हैं, यहाँ पर जो दिया गया है वो ये दिया गया है कि आपको यहाँ पर जब आप जिस भी एजेंसी के थ्रू लोन लेना चाह रहे हैं, एजेंसी जैसे PMEGP के लिए लोन ले रहे हैं आप, या फिर आप मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना यानी कि MSY के लिए लोन ले रहे हैं, तो उस एजेंसी को आपने डालना है यहाँ पर कि आप किसके माध्यम से ले रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हम जैसे सिलेक्ट करेंगे तो इसमें आप देखेंगे कि इसमें चार ऑप्शन आ रहे हैं, Kvic, Kvib, DIC rural और DIC URBAN. तो जो Kvic होता है दोस्तों, ये Kvic आता है PMEGP के जो ग्रामीण क्षेत्र के लोन के लिए होता है। Kvib आता है दोस्तों जो शहरी क्षेत्रों के लिए लोन होता है PMEGP के थ्रू। उसके बाद DIC rural और DIC URBAN में भी दोस्तों ये होता है कि MSY में मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना में जो DIC rural के लिए लोन चाहिए उसमें DIC rural हमें सेलेक्ट करना होता है, और अगर हमें शहरी क्षेत्र के लिए चाहिए तो हमें उसमें DIC URBAN करते हैं। तो दोस्तों हम यहाँ पर जैसे PMEGP लोन के लिए कर रहे हैं तो मैं यहाँ पर Kvic select कर लेता हूँ। उसके बाद Kvic select करने के बाद दोस्तों यहाँ पर मैं नेक्स्ट यहाँ पर जाता हूँ कि जैसे मैं अगर मैं शहरी क्षेत्र के लिए रहा हूँ तो मैं यहाँ पर Kvib select कर लूँगा। तो Kvib select करने के बाद दोस्तों यहाँ पर क्या करना है, आपको यहाँ पर अपना नाम सबसे पहले डालना है, जहाँ पर जो भी एप्लीकेंट का नाम है, जैसे मैंने यहाँ पर अपना नाम डाला हुआ है। आप इसके बाद नेक्स्ट जाएंगे तो आपको यहाँ पर जेंडर सेलेक्ट करना है। जेंडर में क्या दोस्तों कि आप इस लोन को मेल लोग भी ले सकते हैं, फीमेल भी ले सकते हैं, तो आपको यहाँ पर जेंडर में सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर दिखाना है कि आप जो ये यूनिट लगा रहे हैं अपना, आप वो गांव में लगा रहे हैं या शहर में लगा रहे हैं। तो अगर आप गांव में लगा रहे हैं तो RURAL, और शहर में लगा रहे हैं तो URBAN. उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर अपना एड्रेस वगैरह पूरा कंप्लीट देना है। जैसे यहाँ पर एड्रेस तेईस विलेज दिया है शेरपुर खुर्द करके, उसके बाद तालुक ब्लॉक रतलाम, डिस्ट्रिक्ट रतलाम, उसके बाद इसको मध्य प्रदेश जैसे हमने स्टेट में डाल दिया। उसके बाद आप यहाँ पर अपना पिन कोड जो भी जहाँ पर भी आप लोन सैंक्शन करवा रहे हैं वहाँ पर आपको पिन कोड डालना है। साथ ही साथ आपको अपना एक जीमेल आईडी जरूर देना है, जिससे क्या होगा कि आपके पास जो भी इन्फॉर्मेशन आएगी वो जीमेल के थ्रू आ जाएगी। साथ में साथ आपको यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डालना है।
मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, क्वालिफिकेशन पर जाना है। क्वालिफिकेशन पर आपको यहाँ पर जो भी आपने किया हुआ है पढ़ाई लिखाई में, जो भी आप जितने भी आप पढ़े हैं, आप अंडर एट्थ हैं, आठ भी पास हैं या पीएचडी जो भी आपने ग्रेजुएट जो भी किया हुआ है आप यहाँ पर डाल सकते हैं। जैसे मैं आप टेंथ पास डाल देता हूँ। उसके बाद नेक्स्ट हम लोग यहाँ पर जाएंगे, हम यहाँ पर जाते हैं जैसे जनरल कैटेगरी वगैरह सेलेक्ट करने के लिए। आप यहाँ पर ऊपर भी आप देख सकते हैं कि इन्होंने टेक्निकल एजुकेशन के बारे में पूछा हुआ है। अगर आप टेक्निकली भी आपने कुछ किया हुआ है तो आप यहाँ पर बेसिक नॉलेज ऑफ कंप्यूटर भी डाल सकते हैं अगर आपको आता है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर कैटेगरी सेलेक्ट करना है कि आप किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, जैसे S C, S T, O B C, physical handicap, ex serviceman, जो भी है आप यहाँ पर जाके क्लिक कर सकते हैं। आप जिस भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं आप उसको यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट जाते हैं, आपको यहाँ पर वेदर द प्रोजेक्ट मार्क में ये डालना है कि जो आप प्रोजेक्ट कर रहे हैं, जो आप यूनिट लगा रहे हैं, उस यूनिट में आप मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं या आप कोई सर्विस दे रहे हैं। मैन्युफैक्चरिंग का दोस्तों ये होता है कि आप खुद प्रोडक्ट बना के खुद उसको सेल कर रहे हैं, या फिर सर्विस में होता है कि आप किसी कंपनी के थ्रू कंपनी का प्रोडक्ट ले रहे हैं और उसको आगे बेच रहे हैं, तो उसको सर्विस में आता है। तो आपको यहाँ पर दिखाना है कि आप किस बिहाफ पे लोन ले रहे हैं। उसके बाद दोस्तों जो लोन के बारे में जिसके लिए मैंने आज ये मतलब ये बनाया है, DPR बनाया है, ये मैंने बनाया है मिनी Flour mill प्लांट, यानी कि Atta chakki का एक छोटा प्लांट जो आप घर में लगा के अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं। वो इसी वीडियो में आपको समझ में आ जाएगा, इतने से प्रोग्राम में समझ में आ जाएगा आपको कि ये कितना फ़ायदेमंद हो सकता है। तो इसमें सबसे पहले आपको लीगल स्टेटस डालना है कि आप ये जो काम कर रहे हैं तो आप इसको खुद से कर रहे हैं, यानी कि आप अकेले मालिक हैं या किसी कोऑपरेटिव सोसाइटी के साथ मिलकर कर रहे हैं या रजिस्टर्ड इंस्टीट्यूशन के साथ कर रहे हैं या फिर सेल्फ हेल्प ग्रुप के साथ कर रहे हैं या ट्रस्ट के साथ कर रहे हैं, तो आपको यहाँ पर डालना है। उसके बाद सेकंड आपको यहाँ पर जाना है, आपको लैंड का दिखाना है कि आपको इसके लिए कितनी की जरूर जगह की ज़रूरत है। तो जैसे मैंने यहाँ पर छोटे मैं मिनी प्लांट लगाता हूँ तो मुझे 500 स्क्वायर फुट में मेरा काम हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर नेक्स्ट जाना है। नेक्स्ट में क्या है कि आपको बिल्डिंग Detail डालनी है कि जो आप जहाँ पर ये यूनिट लगा रहे हैं वहाँ पर आपका जो घर, जो शेड है वो आप रेंट पर ले रहे हैं या आपका खुद का है। अगर आप रेंट पर ले रहे हैं तो उसी हिसाब से आप यहाँ पर डाल दीजिएगा। और यहाँ पर बिल्डिंग शेड अगर आप खुद मतलब बिल्ड कर रहे हैं, आपको नई शेड बनानी पड़ रही है तो उसके लिए भी जो आपको खर्चा आएगा वो आप यहाँ पर डाल सकते हैं। तो जैसे मैंने यहाँ पर सेवेंटी फाइव थाउजेंड डाला है। और उसको करना कैसे है, आपको एरिया बताना है कि कितने एरिया में आप बना रहे हो और पर एरिया के हिसाब से आपको कितना खर्चा आ रहा है स्क्वायर फुट में। उसके बाद आप टोटल यहाँ पर कैलकुलेशन करके डाल दोगे तो ऑटोमेटिक कैलकुलेट होकर यहाँ पर आ जाएगा। उसके बाद हम नेक्स्ट चलते हैं। यहाँ पर दोस्तों हमें मशीनरी Detail, डिटेल्स देनी है कि जो हम काम कर रहे हैं उस काम के लिए हमें कौन-कौन से इक्विपमेंट की ज़रूरत है, वो आप यहाँ पर डाल सकते हैं। तो जैसे मैंने यहाँ पर प्लेटफॉर्म के लिए, जैसे प्लेटफॉर्म बनता है वो ये चीज़ें अलग होगी, इसके लिए मुझे कुछ नहीं चाहिए। लेकिन सी विद बेल्ट हो गया, कंटेनर्स हो गए, चक्की unit with ten H P motor, wheat crusher machine हो गई, वेइंग मशीन हो गई, यानी ये जितने भी इक्विपमेंट है मुझे छोटे प्लांट लगाने के लिए मेरे लिए काफ़ी हैं। तो मैं ये छोटे प्लांट इन मशीनों से अपना शुरू कर सकता हूँ। तो यानी कि जो मेरा टोटल मशीन का जो है सी बेल्ट मेरी पाँच सौ रुपये की आ जाएगी, दस कंटेनर्स मेरे बारह सौ रुपये के आ जाएंगे, चक्की जो मेरी बारह दस एच पी की है वो सेवेंटी फाइव थाउजेंड की आएगी, वीट क्रूशर मशीन है वो मेरी लगभग थर्टी फाइव थाउजेंड की आ जाएगी। वैसे जैसे वेइंग मशीन यहाँ पर डाल रहा है तो दोस्तों ये मेरी पाँच हज़ार रुपये में आ जाएगी। उसके बाद नेक्स्ट चलते हैं, यहाँ पर नीचे चलते हैं दोस्तों। नीचे चलने के बाद यहाँ पर ये दिखाएगा कि जो टोटल आपकी यहाँ पर इक्विपमेंट है, जो टोटल आपकी मशीनरी आ रही है वो एक लाख सोलह हज़ार सात सौ रुपये में आपको मिल रही है। उसके बाद दोस्तों ये यहाँ पर नेक्स्ट चलते हैं, ये दिखा रहा है यहाँ पर कि आपके जो शुरुआती खर्चे होते हैं, जो शुरुआत में आपको चाहिए उसके लिए कितनी आपको कॉस्ट चाहिए, जैसे बीस हज़ार रुपये आपका हो गया। फिर फर्नीचर और फिक्चर्स के लिए आपको कितना चाहिए, यानी अपना सेटअप ऑफिस वगैरह सेटअप करने के लिए दस हज़ार रुपये हो गया। फिर आपको अदर जो छोटे मोटे खर्चे वगैरह होते हैं उनके लिए आपको लगभग बीस हज़ार रुपये चाहिए, यानी कि जो वर्किंग कैपिटल आपको स्टार्टिंग में आप यहाँ पर पचास हज़ार रुपया दिखा सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट चलते हैं। अब ये क्या है कि जो इसमें फाइनेंसिंग है, इसमें क्या है कि आपको खुद का कंट्रीब्यूशन देना है। तो यानी कि आप अगर PMEGP या MSY के थ्रू लोन ले रहे हैं तो आपको खुद का टेन परसेंट या फाइव परसेंट देना होता है। टेन परसेंट जैसे आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और आप शहरी उससे बिलोंग करते हैं तो आपको टेन परसेंट देना होता है। लेकिन अगर आपने आप ग्रामीण क्षेत्र से हैं तो आपको अपना खुद का जो पैसा देना है वो आपको टेन परसेंट ना देके पाँच परसेंट ही देना है। यानी कि ये वो पैसा होता है जो हमें लोन लेने से पहले अपने बैंक में डिपॉजिट करके रखना होता है। उसके बाद दोस्तों बैंक फाइनेंस हमें इसमें जैसे हम टेन परसेंट हमारा कंट्रीब्यूशन हो गया, बैंक हमें नाइन्टी परसेंट का फाइनेंस देता है। उसके बाद हमारा जो सब्सिडी गवर्नमेंट की तरफ से मिलती है ट्वेंटी फाइव परसेंट की सब्सिडी भी इसमें दी जा रही है। उसके बाद दोस्तों ये सेल्स की डिटेल्स यहाँ पर पूछेगा कि आप ये काम किस तरीके से करेंगे। तो यहाँ पर मैं इसमें डाल देता हूँ, जैसे मैं पाँच किलो की आटे की पैकिंग बनाऊंगा और दस किलो आटे की पैकिंग बनाऊंगा और मेरा जो एक साल का टारगेट रहेगा, जो मेरी पाँच किलो आटा की जो प्राइस रेट है वो मेरा एक सौ दस रुपये है। एक पाँच किलो के एक, एक जो बैग का रेट है मेरा एक सौ दस रुपये है। यानी टोटल मुझे मेरा साल का टारगेट रहेगा कि मुझे एटीन थाउजेंड मुझे सेल करने हैं एक साल के अंदर। तो जो मेरे पूरा जो सेल होगा वो लगभग नाइन्टी लाख एटी थाउजेंड का सेल हो रहा है पाँच किलो का। अगर हम दस किलो के बैग की बात करता हूँ तो ये मेरा दो सौ बीस रुपये के हिसाब से, यानी मैंने बहुत मिनिमम रेट इसमें डाला है, मिनिमम कॉस्ट डाला है। यानी मैं अगर इसके वन थाउजेंड, वन थाउजेंड यहाँ पर सिलेक्ट करके बेचता हूँ, वन थाउजेंड यहाँ पर बेचता हूँ, तो वन थाउजेंड के लिए मुझे यहाँ पर लगभग ट्वेंटी टू लाख का मेरा ये भी जाता है। यानी टोटल जो मेरा एक साल की जो मेरी कंपनी का जो टर्न ओवर है लगभग फोर्टी वन लाख एट्टी थाउजेंड यहाँ पर मैंने यहाँ पर शो किया है। उसके बाद नेक्स्ट चलते हैं दोस्तों, यहाँ पर ये बताना होगा कि आप जो बिजनेस कर रहे हैं, जो आप हमारे खुद के जो मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं उसके लिए रॉ मटेरियल आपको क्या चाहिए। तो दोस्तों मुझे यहाँ पर जो सिर्फ एक ही रॉ मटेरियल की जरूरत है वो यहाँ पर गेहूँ यानी वीट ग्रेन, जिसमें मुझे क्विंटल में चाहिए लगभग पंद्रह सौ क्विंटल मुझे चाहिए, जो मुझे स्टार्टिंग में चाहिए। तो ये जो पंद्रह सौ क्विंटल का जो टोटल रेट है, यानी इस टाइम पे अगर पंद्रह सौ रेट चल रहा है तो पंद्रह सौ क्विंटल का जो मेरा जो टोटल पड़ेगा लगभग twenty two lakh fifty thousand का ये पड़ रहा है टोटल जो गेहूँ मुझे एक साल के अंदर अंदर चाहिए।
उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको वेजेस वगैरह दिखाने खर्च जो लेबर वगैरह का है, जो आप यहाँ पर जिन लोगों को आप रोजगार देने, तो इसमें मुझे दो लोगों की स्टार्टिंग में ज़रूरत है। जैसे लेबर हो गया एक, हेल्पर हो गया एक, यानी इनको भी अगर पाँच पाँच हज़ार रुपये की मैं तनख्वाह दे रहा हूँ तो मुझे सालाना ये भी इसमें डाल दिखाना होगा कि मुझे साठ हज़ार साठ हज़ार यानी एक लाख बीस हज़ार रुपये ये भी दिखाना होगा, यानी दो लोगों को मैं यहाँ पर जॉब दे रहा हूँ। उसके बाद ये नेक्स्ट पूछ रहा है सैलरी डिटेल्स। आपको सैलरी के लिए जैसे अपना कोई काम, कोई भी आप किसी भी चीज़ के लिए प्रोजेक्ट बना रहे हैं, अगर आपको मैनेजर की जरूरत है तो आप यहाँ पर डाल सकते हैं, सेल्समैन की जरूरत है तो आप डाल सकते हैं। तो मैंने जैसे यहाँ पर सेल्समैन डाला हुआ है एक स्टाफ, तो मैं इसको भी छः हज़ार स्टार्टिंग में जैसे देता हूँ मार्केटिंग करने के लिए, तो सेवेंटी टू थाउजेंड ये भी इसको पे करना है। उसके बाद दोस्तों इसमें हमें ये देख रहे होंगे आप वर्किंग कैपिटल एस्टिमेट, इसमें ये डालना होता है कि जो आप काम कर रहे हैं, कोई ऑर्डर आपके पास आता है तो कितने दिनों में आप वो काम करके अपनी पार्टी तक पहुंचाओगे। तो मैंने इसमें बोला कि अपने पास जो स्टॉक का प्रोसेस होता है थर्टी डेज़ का होता है, साथ ही साथ हमें कोई ऑर्डर आता है तो हम उसको फिनिश करने का जो हमारा टाइमिंग है वो थर्टी डेज़ का होता है। और हमारा ये होता है कि हम कोई भी ऑर्डर अगर हमारे पास आया तो विद इन थर्टी डेज़ हम उसको दे देते हैं। साथ ही साथ ये पूछ रहा है दोस्तों कि आपको यहाँ पर कितनी पावर की रिक्वायरमेंट है। जैसे मैंने वहाँ पर देखा आपने कि मुझे एक ही मशीन चाहिए तो टेन एच पी यानी लगभग बारह तेरह एच पी टोटल मेरा यहाँ पर रिक्वायरमेंट है। उसके बाद नेक्स्ट चलते हैं दोस्तों, ये यहाँ पर आपको रिपेयर एंड मेंटेनेंस वगैरह की भी बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर आपको अपने पे करनी, जैसे रिपेयर एंड मेंटेनेंस के लिए मेरा दस हज़ार रुपये का मैंने खर्चा बता दिया, पावर एंड फ्यूल का मैंने पचास हज़ार दिखा दिया, ओवर हेड एक्सपेंसेस हो गए बीस हज़ार रुपये, टेलीफोन एक्सपेंसेस पाँच हज़ार रुपये, स्टेशनरी पोस्टेज वगैरह एक हज़ार रुपये, एडवर्टाइजमेंट वगैरह अगर आप अपनी पब्लिसिटी वगैरह करवा रहे हैं तो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, उसके बाद बिल्डिंग रेंट वगैरह फाइव हंड्रेड, अगर आपकी खुद की बिल्डिंग है तो बहुत अच्छी बात है। उसके बाद अदर जो छोटे मोटे खर्चे होते हैं उनके लिए भी आपने यहाँ पर पंद्रह हज़ार डाल दिया। और जो रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको पड़ रहा है टोटल जो लोन पे आप वो आप चेक कर सकते हैं कि आपको कितना पड़ रहा है, उसी को आप यहाँ पर डाल सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर पाँच परसेंट फिलहाल डाल दिया है जो MSY में चल रहा है। उसके बाद दोस्तों डेप्रिसिएशन हो गया, इसमें ऑन बिल्डिंग और ऑन मशीनरी कितना परसेंट आपको यहाँ पर मतलब देना पड़ रहा है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर इंट्रोडक्शन आपको देना है। लास्ट में इंट्रोडक्शन में क्या है कि आपको ये अगर आप इसी का प्लांट कर रहे हैं, आप छोटा प्लांट बना रहे हैं या बड़ा प्लांट बना रहे हैं, अगर आप Atta chakki का प्लांट बना रहे हैं तो आपको इंट्रोडक्शन चेंज करने की जरूरत नहीं है दोस्तों। ये सेम इंट्रोडक्शन आप डाल सकते हैं जिसमें मैंने डाला हुआ है कि flour mills can be installed with minimum capacity of thirty ton per day of raw material crushing capacity per day to maximum one thousand turnover per day. ठीक, the capacity capacity suggested in this report is for mini flour mill. इसमें मैंने मिनी Flour mill के लिए दिखाया है, लेकिन अगर आपको बड़ा फ्लोर बड़ा अपना प्लांट लगाना है तो आप उसी हिसाब से अपना बता सकते हैं कि आप पर डे कितना मतलब कितना टोटल कितना टन आप पर डे निकालोगे। उसके बाद दोस्तों हम यहाँ पर लास्ट में चलते हैं। ये पूछ रहा है अबाउट द प्रमोटर कि ये जो जो ये लोन लेना चाह रहा है उसके बारे में, खुद के बारे में, यानी आपको बताना है कि आपने क्या किया है, क्यों आप ये लोन लेना चाह रहे हैं, आपके अंदर क्या क्वालिटी है लोन लेने के लिए, वो आपको यहाँ पर डालना है। तो इसमें डालना क्या है दोस्तों, जैसे मैंने यहाँ पर लिखा हुआ कि after tenth from last five to six year work on agriculture farming and food processing, I belong to a farmer family and And well known of best quality product. My father had power Atta chakki in my village, but after my father's death we had to close that chakki. Now I have clearly vision and what want to start own mini flour mill plant business through funding from MUKHYAMANTRI SWAROJGAAR YOJNA के थ्रू आप ले रहे हैं तो मुख्यमंत्री स्वरोजगार डाल सकते हैं, और अगर आप ये लोन ले रहे हैं PMEGP के थ्रू तो PMEGP का आप यहाँ पर डाल सकते हैं। Scheme and create employment also as much as possible. दोस्तों लास्ट में मैं आपको यही चीज़ बताना, यही चीज़ बता देता हूँ कि आप जो भी लोन लेंगे, अगर आप 5 लाख, 10 लाख, 20 लाख, 25 लाख तक का लोन ले रहे हैं, एक चीज़ आपको जो सबसे ज़रूरी है, जो याद रखने लायक है, वो ये है कि दोस्तों जितने का आप लोन ले रहे हैं, चाहे आप 5 लाख का ले रहे हैं चाहे 10 लाख का, जितने का भी लोन ले रहे हैं उतने ही लोगों को आपको अपने कंपनी में नौकरी भी दिखाना होगा कि हम इतने लोग, अगर आप 5 लाख का लोन ले रहे हैं तो आपको लगभग 5 लोगों को दिखाना होगा कि ये 5 लोग। और आखिर में दोस्तों आप सभी से गुजारिश है कि वीडियो पसंद आया तो लाइक, कमेंट, शेयर करना मत भूलिए। साथ ही साथ अगर, अगर आपको DPR बनाते हुए कोई दिक्कत आती है, कोई क्वेरी है आपकी, तो आप मुझे नीचे comment box में लिख सकते हैं। दोस्तों आपके कमेंट हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके कमेंट आते हैं तो हमें हिम्मत मिलती है। तो दोस्तों आप लिखकर पूछ सकते हैं और हमारा जो टीम है उसका हमेशा प्रयास रहता है कि जो भी आपकी क्वेरी है उसको विद इन 24 आवर्स हम सॉल्व करें। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के लिए फिर से आपसे मुलाकात होगी, तब तक दोस्तों।